हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आ, सेमेस्टर वन का एग्जाम हो गया है काफ़ी बच्चों का। अब semester two की बात करते हैं। तो semester two के अंदर ना आपका आपका bcom ऑनर्स और प्रोग्राम दोनों के अंदर ही एक कोर सब्जेक्ट है और इसके साथ एक कंपनी लॉ भी है, कंपनी लॉ, ठीक है। दोनों ही बिल्कुल कोर है और corporate account भी मैं पढ़ाऊंगा और इस बार कंपनी लॉ भी मैं ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब बात करते हैं सर एफ ए का पेपर ऑनर्स वालों का मैं बताऊं तो थोड़ा टफ आया था, जेन्युइनली बोलूं रेगुलर वालों का, लेकिन प्रोग्राम वाले वाले बच्चे हैप्पी थे, उनका पेपर थोड़ा इजी आया, तो देखो वो तो है। बाकी सर corporate account को ना मैं कहना चाहूंगा आप सभी बच्चों को, बहुत सारे बच्चों का परसेप्शन है यार ट्वेल्थ वाला ही है। मैं एज अ प्रॉमिस आपको बोलूं कि सर अभी टाइम कितना है, दो से ढाई महीने है, ढाई महीने, और कॉर्पोरेट ढाई महीने में तीन महीने में ख़त्म नहीं होता। पहली बात क्लियर कर दो, तीन महीने में कॉर्पोरेट खत्म ही नहीं हो सकता। पूरे du के syllabus में जो सबसे मुश्किल और सबसे लेंदी कोई अगर सब्जेक्ट है तो that is a corporate account. तो मैं आप सभी बच्चों को सजेस्ट करूंगा स्टार्टिंग से लेना चालू करना, बिल्कुल स्टार्टिंग से। इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट भी आए हुए हैं, कुछ चेंजेस भी आए हुए हैं, तो स्टार्टिंग से करके चलिएगा। और एग्जामिनर का मैंने देखा है जो चेंजेस आता है वो फटाफट से डाल देते हैं, ठीक है ना। तो वो बिल्कुल आप स्टार्टिंग से लेके चलिए ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो corporate account में क्या क्या पढ़ने वाले हैं देखिए। सबसे पहले यूनिट आपको मैं बताता हूँ। यूनिट नंबर वन पता है कितने नंबर का है? पंद्रह नंबर का। यूनिट नंबर वन कितने का है? पंद्रह नंबर का, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मैं कंपेयर करा दूं। और यूनिट नंबर वन के अंदर ये क्या लिखा हुआ है छोड़िए, मैं बता देता हूँ यूनिट नंबर वन में कितने चैप्टर हैं। ये पूरा का पूरा पूरा यहां तक और प्लस एक ये चैप्टर, ये यूनिट वन है भाई साहब। कितने चैप्टर हो गए यूनिट वन में? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ चैप्टर है यूनिट नंबर। नौ चैप्टर जब करोगे तो पंद्रह नंबर आएंगे, समझे। और सर इस नौ चैप्टर में ना हालत खराब हो जाती है बच्चों का। आपने तो सिर्फ शेयर कैपिटल करा हुआ है ट्वेल्थ में, बस ट्वेल्थ में यही है और कुछ भी नहीं है। बाकी नौ चैप्टर है यूनिट वन के अंदर, तब जाके आपके पंद्रह पर पंद्रह नंबर भी नहीं है, पंद्रह परसेंट यानी सौ में से पंद्रह नंबर का मान के चलो। और अगर ये नौ चैप्टर आप नहीं करते तो आगे नहीं बढ़ सकते, समस्या ये आ जाती है, आगे बढ़ ही नहीं सकते क्योंकि उसका रेफरेंस आता है। पूरा का पूरा प्रैक्टिकल रहता है और पूरा जर्नल एंट्री बेस हमारा ये syllabus रहता है। इसमें अकाउंट अकाउंट बहुत एक आध में बनता है, नहीं तो नहीं बनता। सब में जर्नल एंट्री, जितने भी मैंने करा है सब में जर्नल एंट्री है, ठीक है। फाइनल अकाउंट अभी नहीं करा।
तो ये हमारा यूनिट वन है। तो आप यूनिट वन को जैसे देखेंगे तो पंद्रह मार्क्स का वेटेज है और इतने सारा पढ़ना पड़ेगा। तो मैं डरा नहीं रहा, मैं आपको समझा रहा हूँ। देखो इसके अंदर सब कुछ गिवन है, जैसे कि आपको शेयर कैपिटल पढ़ना है सर, डिबेंचर पढ़ना है, इसके बाद इसके अंदर राइट इशू पढ़ना है, बोनस शेयर पढ़ना है, इसॉप तो लिखा ही नहीं, इसॉप पढ़ना है, तो ये एक चैप्टर और बढ़ गया। बाय बैक ऑफ शेयर पढ़ना है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर पढ़ना है, आप देखते जाओ। इसके बाद अंडर राइटर ऑफ शेयर पढ़ना है, एंड डिबेंचर को पढ़ना है। इसके बाद आपको रेलेवेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो इससे गाइडेंस नोट्स है। तो syllabus काफी मतलब कि इंटरेस्टिंग है, लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि जो बच्चा शुरू से बहुत डेडिकेटली पढ़ता पढ़ेगा वो बच्चा पेपर में पास कर पाएगा, नहीं तो corporate account तो आपको पास ही नहीं होना जाएगा। अगर मैं एफ ए की बात करूं ना, एफ ए से पांच गुना टफ ये है, पांच गुना टफ बोलूंगा मैं, ऐसा नहीं बोलूंगा एफ ए से थोड़ा टफ है। जितना इसका एक यूनिट पंद्रह नंबर में पूछा जाएगा ना, एफ ए पूरा syllabus खत्म हो जाएगा उतने में, इस बात को ध्यान रखिएगा। वन में तो बोला बच्चा नया नया है, थोड़ा बहुत अभी थोड़ा सा देखें, बस वो कहानी था। मेन तो मेरा काम टू में स्टार्ट होता है। टू में आप कॉलेज में जाएंगे ना, और लिटरली आप पिछले मेरी वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पे, आप देखना, बच्चों के कमेंट देखना, पेपर अच्छे भी गए हैं बच्चों के जिस हिसाब से स्ट्रेटेजी किया है, और कितना syllabus है, बहुत लंबा syllabus है भाई, मैं तो यही कहूँगा। तो इसको स्टार्टिंग से लेके चलना, इसलिए मुझे बहुत कंसर्न रहता है। और एक यही सब्जेक्ट ऐसा है जिसका मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है। यूनिट टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, और यूनिट टू के अगर मैं बात करूं तो यूनिट टू कितने नंबर का है ये दिखा दो, पच्चीस का, बहुत बड़ा नंबर है एक तरीके से, पच्चीस नंबर का। यूनिट टू में कितने चैप्टर पढ़ने होंगे, हाँ ये थोड़ा जाना पहचाना होगा। एक फाइनल अकाउंट टेंशन, एक क्वेश्चन को करने में एक घंटा से ऊपर लगता है, एक घंटा से ऊपर जाएगा जब करेंगे तो पता चलेगा। तो ये जितने भी चैप्टर है ना, ये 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 सारा का सारा यूनिट टू है। तो कितने, एक दो तीन चार पांच चैप्टर, पांच चैप्टर आपके किसके हैं, यूनिट टू के। और यहाँ पे मैंने इसॉप लिखना भूल गया था भाई साहब, जो कि पेपर में आता है। तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी देखा जाए तेरह चौदह पंद्रह चैप्टर सिर्फ दो यूनिट के अंदर है, ये ध्यान रख लीजिए। अब देखिए कितना पढ़ना पड़ रहा है, चैप्टर ही देख लीजिए, चौबीस चैप्टर तो आपने किसी में नहीं देखोगे, दस चैप्टर में खत्म हो गया था हमारा, ठीक है ना। इसके बाद sir valuation of share, value added, ये जो है पूरा का पूरा यूनिट नंबर थ्री है, ये यूनिट नंबर थ्री, ये भी अपने आप में महान ही है भाई साहब। यूनिट नंबर थ्री में देखिए value of intangible asset shares का है, valuation of value added, financial statement, economic value added है, ये सारी की सारी चीजें हैं साहब। इसके बाद आ जाते हैं यूनिट नंबर चार। ये तो जो है आपका एमलगमेशन, ये थोड़ा गलत हो गया, ये ऊपर ही रहेगा, ठीक है। वैल्यूएशन ऑफ शेयर ये कहाँ गया, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल रह गया, एक पॉइंट रह गया वैल्यूएशन, ये रहा, नहीं यहीं से है।
मैं इसको ठीक कर दूं थोड़ा सा, ये तीन जो है ना, ये यूनिट नंबर थ्री है, यूनिट नंबर थ्री। तो जो बच्चे हैं लिख लीजिएगा, ठीक है। और ये जो दो चैप्टर है ना भैया, ये यूनिट नंबर फोर है भैया। इसके अंदर जो ये वाला चैप्टर है ना, इनफैक्ट सीए फाइनल वाले बच्चे, जो सीए फाइनल की बात कर रहा हूँ, जो बच्चा आईपीसीसी कर रहा होगा, कहीं ना कहीं फाउंडेशन पास कर लेगा, वो एमलगमेशन में आके हिल जाता है, अरे यार क्या चैप्टर है ये, क्या करो नहीं करो, क्लियरिटी नहीं मिल पाती। तो भाई अपने आप में एक एक ये राजा चैप्टर बोलूंगा मैं इसको, ये राजा चैप्टर है भैया, ये कुछ भी कर सकता है, ये ऐसा चैप्टर है, अकेला बहुत टाइम ले जाता है इस चैप्टर को, ठीक है। इसके बाद आपके ये सारे के सारे जितने हैं ये देख रहे हो, ये यूनिट नंबर फाइव है। हाँ, इसमें थोड़ा सा इजी है कि ये सारा का सारा थ्योरी है, ये जो है ना, ये पूरा का पूरा थ्योरी है, प्रैक्टिकल नाम मात्र है। हाँ, ए एस सेवनटीन में आपको थोड़ा प्रैक्टिकल मिल जाएगा। तो सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी है, कितने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ लिए हमने, ए एस अठारह हो गया, ए एस बीस हो गया, ए एस सत्रह हो गया, और ये ए एस ट्वेंटी सिक्स भी दोबारा रेफरेंसिंग में आ जाएगा आपका, ठीक है। तो semester two वाले बच्चे काफ़ी वीडियोज वैसे देख रहे थे, यूट्यूब पे थे, मैं देखता रहता हूँ। तो मैं कहूँगा कि भाई साहब आप क्या बताऊँ मैं, अब आप देख लो semester two के अंदर जो सबसे ज़्यादा दुख देगा आपको। अब दूसरी तरफ मैं कंपनी लॉ भी पढ़ा रहा हूँ, मैं कंपनी लॉ कह रहा हूँ दस दिन में ख़त्म कर दूंगा, पंद्रह दिन में ख़त्म कर दूंगा मैं लॉ, और अच्छे से समझ में आएगा, पेपर बिल्कुल फर्स्ट क्लास जाएगा। मैं कंपनी लॉ की ये गारंटी ले सकता हूँ। लेकिन इसकी मैं गारंटी अगर बोले बच्चा कि सर मेरे को लास्ट के बीस दिन में जैसे आते हैं ना बच्चे, या लास्ट के एक महीने में भी मेरे से बच्चे बोलेंगे ना सर ऐसा कुछ बता दो जिससे पास हो जाएंगे, मैंने बोला भैया अगली बार देना पेपर, आप नहीं हो पाओगे, क्योंकि आपका syllabus ही नहीं खत्म हो सकता। एक एक क्वेश्चन भी करा दो तब भी नहीं होगा। आप समझो उस बात को। एक एक अगर मैं इसको सिर्फ शेयर कैपिटल को कराने बैठूं ना, तो आप ईमानदारी से सोच लो ट्वेल्थ में कितना टाइम लगा था, पूरा महीना ले गया होगा शेयर कैपिटल ट्वेल्थ में आपका, और वो पूरा यहाँ पे पढ़ना है फिर हमें, ठीक है ना। और जिन बच्चों का इंटरनल है उसके लिए मैंने अभी छुट्टी पड़ी थी मेरे लिए, मेरे लिए तो छुट्टी है जब आपके पेपर पड़ता है, तो मैंने सारी फ्रेश रिकॉर्डिंग कर दी है। तो बाकी ये पूरा का पूरा चैप्टर जितने भी रहने वाला है ना, एम डब्ल्यू एफ में शाम को छह बजे हम क्लास रखेंगे, जो पूरा का पूरा रहेगा वो प्योरली लाइव रहने वाला है, प्योरली लाइव रहने वाला है। जिन बच्चों का इंटरनल है उसके लिए मैंने रिकॉर्डिंग कर दिया है। तो जो बच्चे यूट्यूब पे हैं, यूट्यूब पे धीरे धीरे क्लासेस आ जाएगी। जो बच्चे पेड लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो अभी सिक्स फिफ्टी का प्राइस है, जो डिस्काउंट करके फाइव हंड्रेड का मिल जाएगा, और बस फाइव हंड्रेड का मिल जाएगा। और इसके अंदर इतनी मेहनत है ना, तो मैं क्या बोलूँ, वो आपको भी दिख जाएगा कि क्या वर्थ it है या नहीं है। तो होपफुली आपको बातें समझ में आ गई होगी। जिन बच्चों को कोर्स लेना है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है व्हाट्सअप नंबर का ही, कनेक्ट करिए, आप बोलिए कोर्स लॉन्च हो चुका है, कब से स्टार्ट होगा सर ये एम डब्ल्यू एफ यानी मंडे, एक तो मंडे परसों है, ये मंडे नहीं, छब्बीस जनवरी के बाद जो मंडे होगा उसमें स्टार्ट हम कर देंगे। तो केयरफुली रहिएगा semester two वाले बच्चे, ध्यान रखिएगा। इस सब्जेक्ट को अगर आपने हल्के में लिया या फिर बहुत लाइट ले लिया तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, और फिर ये एक बार कैरी फॉरवर्ड हो जाता है तो फिर कैरी फॉरवर्ड कैरी फॉरवर्ड होता ही रहता है। तो इस पर बहुत ज़्यादा फोकस करिएगा। Thank you so much. इस बात को समझेंगे आप, मेरे से क्लास लीजिए मत लीजिए फ़र्क नहीं पड़ता, अपने नियर बाय पढ़ रहे हैं, आपके कोई ब्रदर पढ़ा रहे हैं, कोई सिस्टर पढ़ा रहे हैं, लेकिन स्टार्टिंग से पढ़ लीजिएगा, उनसे पूछ लीजिएगा, वही बता देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, क्लास के अंदर मिलेंगे और बिल्कुल स्टार्टिंग से जीरो से स्टार्ट करेंगे। और फाउंडेशन बैच इसलिए रखा है कि जिनका ट्वेल्थ में भी स्ट्रांग नहीं है उनके लिए भी प्रोविजन लेके आए, उनके लिए मैंने अलग से रिकॉर्डिंग किया है, और उनको हम बिल्कुल स्टार्टिंग से जिसका ट्वेल्थ स्ट्रांग नहीं था वो ग्रैब कर लेगा अकॉर्डिंग टू जैसे जैसे बताया जाएगा उसमें। Thank you so much again, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।